नमस्कार, मैं हूँ आंचल, आप देख रहे हैं Today24 News. आइए नजर डालते हैं आज की बड़ी खबरों पर।
देखते ही देखते आखिर दीपावली का त्योहार भी आ गया। आखिर कैसे मनाएं दिवाली? क्या है सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देश? कैसे मनाई जाएगी इस बार की दीपावली? सुप्रीम कोर्ट ने केवल ग्रीन पटाखे छोड़ने की ही दी है अनुमति। क्या सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देशों के अनुरूप मनेगी इस बार की दीपावली? हमारे दर्शकों को बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने केवल ग्रीन पटाखे छोड़ने की अनुमति दी है और किसी किसी राज्य में हर प्रकार के पटाखों पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। वैसे तो दिवाली खुशियों का त्योहार है, मगर प्रदूषणकारी पटाखों के कारण दिवाली के बाद लाखों लोग नाना प्रकार के अनजान रोगों का शिकार भी हो जाते हैं। मालूम हो कि दीपावली पर छोड़े जाने वाले पटाखे अब हमारी जलवायु को बुरी तरह प्रभावित करने लगे हैं। पहले कभी जब देश की आबादी लाखों में हुआ करती थी, उस वक्त आतिशबाजी भी कुछ गिने चुने लोग कर पाते थे, बाकी तो केवल दर्शन ही करते थे। लेकिन आज आर्थिक स्तर बढ़ने से हर व्यक्ति बढ़ चढ़कर आतिशबाजी करता है और करोड़ों लोग अरबों रुपए के पटाखे जला देते हैं। इससे पैसे की बर्बादी तो होती है, लेकिन सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचता है पर्यावरण को। ध्वनि और वायु प्रदूषण दीपावली पर बहुत ज्यादा ही बढ़ जाता है, जो कई बीमारियों का कारण है। दिवाली के बाद अस्पतालों में अचानक 20 से 25% ऐसे मरीजों की संख्या में वृद्धि हो जाती है, जिसमें अधिकतर लोग सांस संबंधी और अस्थमा जैसी समस्या से पीड़ित होते हैं। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड सीपीसीबी के अनुसार पटाखों के कारण दीपावली के बाद वायु प्रदूषण 6 से 10 गुना और आवाज का स्तर 15 डेसिमल तक बढ़ जाता है। मनुष्य के लिए 60 डेसिमल की आवाज सामान्य होती है। इससे 10 डेसिमल अधिक आवाज की तीव्रता दुगुनी हो जाती है, जो मनुष्य के स्वास्थ्य के लिए घातक होता है। ऐसे में आपको बता दें कि बाजार में अब बिना प्रदूषण वाले पटाखे भी उपलब्ध हैं। बिना प्रदूषण वाले पटाखों से दीपावली पर इस बार लोग बिना किसी जोखिम व प्रदूषण के आतिशबाजी का पूरा लुत्फ उठा सकते हैं। कम जोखिम भरे पटाखों से जेब पर भार भी कम ही पड़ता है। बाजारों में इस आतिशबाजी की विभिन्न रेंज उपलब्ध है। हम दिवाली जरूर मनाएं, मगर ये याद रखें कि पर्यावरण की सुरक्षा हमारा भी दायित्व है। दिखावे के आडंबर से बचते हुए हम सभी को अपना त्योहार मनाना चाहिए। हमारे त्योहार हमारी परंपराओं के वाहक हैं। इन त्योहारों को हमें अपनी प्राचीन संस्कृति के अनुरूप मनाना चाहिए, न कि इसमें आधुनिकता का रंग उड़ेलना चाहिए। असम से अरुण कुमार जैन के साथ कैमरा पर्सन मुन्ना घटवार की विशेष रिपोर्ट।
फिलहाल के लिए बस इतना ही। बने रहिए Today24 News के साथ।